Hi friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों बात करते हैं new born hearing screening test. कैसे आप अपने न्यू बोर्न को एक बहरापन से बचा सकते हैं by this screening test. Yes दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अपने इस Youtube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और Youtube channel के साथ बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन समय-समय पे मिलता रहे। दोस्तों, न्यूबॉर्न जो गॉड का एक गिफ्ट है, वो बहुत ही एक हम सब के लिए महत्वपूर्ण है कि जब किसी को कोई भी न्यूबॉर्न होता है, आइदर द मेल और आइदर द फीमेल, लेकिन हमें बहुत खुशी होती है। बट उस खुशी के साथ में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे बच्चे के लिए, हमारे न्यूबॉर्न के लिए, जो हमें याद रखना है। आ, वो क्या बातें हैं? नंबर वन, क्या हमारा जो न्यूबॉर्न है, जो हमारा नन्हा मेहमान है, उसकी हियरिंग स्टेटस ठीक है? बहुत बार क्या है, पेशेंट और उसके जो, जो, जो अटेंडेंट होते हैं वो बड़े रिलेक्टेंट होते हैं, नहीं नहीं जी ये तो बिल्कुल सही है, इसके तो पिताजी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको दादाजी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं। और वो हमारी इग्नोरेंस उस बच्चे के लिए एक लाइफ थ्रेटनिंग बन जाता है बाद में, क्योंकि जो काम उसका उस टाइम पे हो सकता है वो बाद में नहीं हो सकता। दोस्तों बात करते हैं, क्योंकि क्या होता है कि जो हियरिंग जो सिस्टम है वो यूजुअली हमें विजिबल नहीं होता। आज हमारे बाहर की कोई कान की डिफॉर्मिटी है वो हमें दिख जाएगी, बट अंदर हियरिंग दे रहा है कि नहीं दे रहा है वो तो आपको पता ही नहीं लगेगा। So how can you say कि मेरा बच्चा तो सही सुनता है। यस, इसलिए क्या है कि आजकल जो है जहाँ पे ये डिलीवरी होती है उसके जस्ट बाद एक स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, ओ ए, ऑटो एकॉस्टिक एमिशंस। दोस्तों वो एक जो अगर उस टेस्ट की बात करते हैं तो एक बहुत एक सिंपल टेस्ट है जिसके अंदर हार्डली जो है दस मिनट भी पूरे नहीं लगते, और एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होता है मोबाइल जितना सा, उस मोबाइल के इंस्ट्रूमेंट से और एक ईयर पे यहाँ पे बच्चे को लगा के ये पता हम लगा सकते हैं कि इसका अंदर वाला ईयर है जो जिसको हम कोकलिया बोलते हैं वो सही है या नहीं है। दोस्तों अगर आपने चेक किया उसमें जो है अं-, अंदर हमारे कोकलिया में हेयर सेल्स का जो, जो ग्राफ उसमें जो हमारे को आता है उससे ये पता लग जाता है कि हमारा कोकलिया ठीक है और नहीं है। दोस्तों हमारा अगर वही जो टेस्ट है वो हमारा ठीक आ रहा है, कोकलिया ठीक आ रहा है, परफेक्ट, अच्छी बात है। मगर अगर नहीं आ रहा है किसी कारण से, तो दोस्तों वो सारे उपाय जो हम हमारे बच्चे के लिए कर सकते हैं समय रहते, जिससे हमें बेस्ट से बेस्ट उसके रिजल्ट आ सके। सो उसमें क्या है कि अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उसका बहुत सारी उसमें चीज़ें हैं, आगे उसका जो है हियरिंग एड है, कोक्लियर इम्प्लांटेशन है, वो सारी चीज़ें हैं, बट वो स्क्रीनिंग टेस्ट, और अगर इस स्क्रीनिंग टेस्ट की बात करते हैं तो ये आई थिंक जहाँ पे अच्छे सेंटर है वहाँ सब जगह अवेलेबल होता है। और इसकी कॉस्ट की बात करते हैं तो छः सात सौ रुपये से लेकर तेरह चौदह सौ रुपये तक इसकी कॉस्ट होती है दोनों ईयर का चेक करने की। टाइम का बात करते हैं, it's a totally non invasive test. Time का बात करते हैं तो ये जो है वो पाँच से दस मिनट का टेस्ट होता है। You just ask to your doctor, मेरे बच्चे का हियरिंग हियरिंग स्क्रीनिंग टेस्ट कराना है। ये हियरिंग स्क्रीनिंग टेस्ट हमें ज़रूर कराना चाहिए जिससे हमें ये पता लग सके। सो ओ ए ई हमें एक टेस्ट होता है जिसके माध्यम से हमें पता लगा सकते हैं कि मेरे बच्चे का हियरिंग सिस्टम ठीक है कि नहीं है। साथ में दोस्तों उसके एक जो है ब्लड टेस्ट और ज़रूर कराना चाहिए हमें। थायराइड का टेस्ट जो भी कई बार क्या होता है कि हमारे को पता नहीं होता, अभी भी हमारे गांव में जो है रूरल एरियाज़ में जहाँ डिलीवरी होती है पूरे के पूरे नौ महीने वो डॉक्टर को किसी कारण से नहीं दिखा पाते, तो उस बच्चे को कई बार उसका मानसिक विकास पूरा नहीं हो पाता। तो समय पे अगर आपने टीएसएच कराया, एटलीस्ट न्यूबॉर्न में भी टीएसएच कराया, तो थायराइड की प्रॉब्लम का क्विक एनालिसिस से उस बच्चे का जो माइंड का डेवलपमेंट है वो हम बचा सकते हैं। एल्ट्रोक्सिन की थायराइड की उसको जो है दवा देके या कैसे भी उसको जो है उसको हम आगे बचा सकते हैं। सो दोस्तों ये है basically how can we prevent the hearing loss in the newborn. कैसे हम पता लगा सकते हैं एक बहरेपन से जो है कैसे हम हमारे न्यूबॉर्न को बचाव कर सकते हैं बाय ओ ए ई टेस्ट। दोस्तों आई थिंक ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत यूजफुल है एंड आपका कोई सवाल है, कोई कमेंट है, definitely you can ask my YouTube page, my Insta page and my Facebook page. Definitely I reply for this your query. Thank you.